ICC World Cup जनून, T20 World Cup और हम बात कर रहे हैं T20 World Cup में Stream Media Radio presents ICC World Cup जनून, और ICC World Cup जनून में मैच होने जा रहा है जनाब Pakistan versus Zimbabwe, बहुत की important मैच आज का, जो कि आज होगा पाकिसान और Zimbabwe के दर्म्यान और पाकिसान और Zimbabwe की साइट्स ने हैं बहुत ही strong साइट्स हैं, Zimbabwe ने पहले ही मैच में बहुत अच्छा परफॉर्म किया है और अगर देखा जाए तो पाकिसान और Zimbabwe की दोरो साइट्स से तवक्कात यह हैं कि आने वाले मैचस में और भी बहुतर परफॉर्म कर सकती हैं अगर तोरो साइट्स का थुरत तज़्दिया करते हैं पाकिस्तान की टीम के बारे में पाकिस्तान टीम के बारे में नकादों का कहना है जितने क्रिटिक्स हैं तो कह रहे हैं कि पाकिस्तान नैट में बहुत बड़ी गलती की वो गलती क्या थी? वो गलती ये थी पाकिस्तान के एंड पे, एक पाकिस्तान ने चौता सीमर यानि महम्मद बसीन को टीम में शामिल नहीं किया, उनकी जगा आसे भली को मौका मिला, और आसे भली की टीम में होने के वाइसे पाकिस्तान के बैटिंग स्टेंथ तो इजाफा ह लेकिन 6-7 बॉल्स का क्या वाइदा है आसे वली का टीम में रखने का इससे बेतर है कि आप हम चार बॉलर्स के जाते साथ जाते नवास और शादा आप दोस्पिनर आपके पास अलड़ी अवेलर है शाहिन शाह फृरीदी इंचर होने के बाद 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 और भी जितने भी खिलाड़ी हैं मुहमद नवाद और जितने भी खिलाड़ी हैं वो बहुत थी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं बैटिंग नाइन की बात करते हो तो इफ दखार ने लास मैक में क्या शानदार बैटिंग की सिर्फ 34 बाल्स पे 51 रंस के स्कोर किये और उसक मुहमद रिजवान और बाबर आजम वो फेल हुए लेकिन पाकिस्तानी बैट्स पैन मिडल और ने बड़ा अच्छा परफॉर्म किया हैं और अभी तो सही मानों में चक्के नहीं लगे हैं जनाब हैदर अली के हैदर अली उस तरह से नहीं खेल रहे हैं जिस तरह हैदर अल किसे और इस तरह से आज देखना यह है कि आज पाकिस्तान क्या स्कोर करता है और किस तरीके से वापस अपनी पॉम में आता है जन्बाबे के अगर बात करते हैं तो मजरबानी और इसके साथ है चिटारा बड़े अच्छे बास बॉलर है उनके और उनसे बड़ी ही तवकात जंबावे को और उसके साथ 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 बैडिक में सिकंदर मिर्जा जो के खास तोर पे सिकंदर रजा जिन्होंने इस वक्त सबसे ज्यादा हाई रन रेट के साथ उन्हों रंस की और स्ट्राइक और पुछ टेटी एक साल में तीसरे नंबर पर है अगर बात की जाए कोई साइड ही बहुत अच्छी है जंबावे की बैनिक से बड़ी तवकात है जंबावे की साइड बहुत अच्छी है और लगता यूँ है कि जंबावे जो है जिस तरह से प्रफॉर्म कर रही है और जिस तरह से खेल रही है जंबावे पाकिस्तान को टाफ टाइम दीगी ल पहले 6 hours पे अपने आपको सर्वाइव करना अगर 6 hours सर्वाइव कर देती है साइट तो फिर वो उस बैच पे सर्वाइव करती है पाकिस्तान करता है पहत Samustum करता है कि देखते हैं पाकिसानी क зай đe कर्णान किस तरह से कम वैक करता है। लेकर आपक्स गborफ ने के比, वान वैंगर चलैय खेंद के करे जो नहीं कि एपके फिर वाल Cornpin के मने और जिसी तरह से क्रिकट तारिक को इन संडे को पाकिस्तान का मैच है वो है बंगला देश के साथ पिर समी फानल्स है देन फिनाले है अब ये मैच कितना अच्छा खेलेगा परफॉर्म करेगा किस तरह से कौन सी कीम दो पॉइंट शासिल करेगी ये बड़ा इंपॉर्ट है और दुआ कीजे कि मैच है तो ये पाकिस्तान के लिए बहुत बाड लग होगा और हमारे पाकिसानियों को दुआ करनी चाहिए कि ये मैच कंप्लीट हो और ये मैच हम चीते और चीतने के लिए लास्मी है हर खिलारी को परफॉर्म करना पड़ेगा आप देखना ये है कि इस मैच का कौन बहती अच्छा परफॉर्म करेंगे बाकिसान से बाबर आजम मुहम्मद रिस्वान और खास तरुप हैदर निदी पे नजरे हैं और शाहिए अफरीदी की पॉलिंग में वापस आते हैं निक में नहीं आप तबाम लोग ये मैच इस जतने दुनिया में जतने लोग ये मैच और अपने आप से एफॉल टुाबल कमेंट्री सुनिये जनावं पॉल टुब decir सकते हैं और लाइव कमेंट्री अप सुनेंगे उसके लावा हमारे फॉड़े वाले दिन परर प्रोग्राम श्रूर दीखे स्कोप प्रोग्रम को देखना मद भूलिए योच्ण आर YouTube चैनल आपके रेक्स प्रोग्राम में और आप सो बात करेंगे इन्शाला ताला अगले मैचस के बारे में आमिर खान साइनिंग आफ पिलते हैं नेक्स प्रोग्राम में अला खाफिज आर दे में आरुट झाला टूं इक्स बारे में नेक्स प्रोग्राम ऑले साइनिग्स रगले समुझell कर सक्राइनि दे करेंगे डिया स्कार्ण में आता करेंगे भारे में